Hello everyone, Shiv Shakti channel में आप सबका स्वागत है। ये डिवाइन मैस्कुलाइन की करंट एनर्जी के ऊपर वीडियो है। आपके जो काउंटर पार्ट हैं इस टाइम में चेजिंग की एनर्जी में है, आपको चेज कर रहे हैं बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिवली, ठीक है, निगेटिवली नहीं पॉजिटिवली। जैसे होता है ना, बहुत से डिवाइन मैस्कुलाइन बहुत ज़्यादा एंगर इशू में होते हैं या उनका एंगर इशू होता है, बहुत ज़्यादा जेलस वाली एनर्जी में होते हैं या गुस्से में होते हैं, बहुत ही ज़्यादा हेट वाली एनर्जी में होते हैं, उधर से वो निगेटिविटी सेंड कर रहे होते हैं और आपको स्टॉक कर रहे होते हैं निगेटिविटी के साथ, ठीक है। बट यहाँ पर ऐसी एनर्जी नहीं है, यहाँ पर पॉजिटिव एनर्जी निकल के आ रही है चेजिंग के साथ। आपके जो काउंटर पार्ट हैं वो आपको आ, कहीं ना कहीं चेज़ कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा उनको आपकी एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी उनको पिक हो रही है, आपका पॉजिटिव ऑरा उनको बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रहा है। वो अब आपको अपने हार्ट में कहीं ना कहीं फील कर पा रहे हैं। और जो सॉन्ग मुझे चैनल हुआ है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगी। बहुत ही ब्यूटीफुल सॉन्ग है। आपके काउंटर पार्ट की इस टाइम की करंट एनर्जी जो है वो यही है। और इसको मैं सुबह मेडिटेशन के सामने पॉप मेडिटेशन करने के बाद ये पॉपअप हुआ और बहुत ही मैंने इसको सुना, बिल्कुल हार्ट से ये कनेक्ट हो रहा था। और ये कलेक्टिव डिवाइन मैस्कुलाइन के लिए डिवाइन की एनर्जी है, कलेक्टिव डिवाइन मैस्कुलाइन की एनर्जी है जो बता रहे हैं इस सॉन्ग के थ्रू, ठीक है। और जो डिवाइन ने ये साइन दिया है, तो वहाँ पर इस टाइम डिवाइन मैस्कुलाइन आपको चेज़ कर रहे हैं। इंस्टा हो सकता है, फेसबुक हो सकता है और आपका व्हाट्सअप हो सकता है, या माइंड में ही आपको बहुत ज़्यादा चेज़ कर रहे हैं। आपकी बबल फेस जो है उनको बहुत ज़्यादा याद आ रहा है, या आपकी कुछ ऐसी बातें जिसको वो माइंड में हिट कर रहे हैं, एकदम से उनको हिट कर रही हैं बातें, वो समझ पा रहे हैं इस रिलेशनशिप को कि हाँ ऐसा ऐसा उनके साथ हुआ था, या डिवाइन फेमिनाइन ने अभी कुछ उनको हिंट दिए हैं या कुछ भी बताया है तो वो उससे खुद को कनेक्ट कर पा रहे हैं, अपने आप को कनेक्ट कर पा रहे हैं, अपनी लाइफ को कनेक्ट कर पा रहे हैं और इस रिलेशनशिप पे कहीं ना कहीं उनका बिलीव बढ़ता जा रहा है। इस रिलेशनशिप पे वो कहीं ना कहीं बिलीव कर पा रहे हैं, ठीक है। तो डिवाइन मैस्कुलाइन आपकी बात चल रही है, बहुत अच्छी बात चल रही है। बीच बीच में अगर कम्युनिकेशन रुक भी रहा है बट बात चलना आपकी शुरू हो गई, आप दोनों के बीच बात चल रही है। और डिवाइन मैस्कुलाइन इस टाइम इस रिलेशनशिप को एक्सेप्ट करने के पूरे पूरे मूड में हैं, या आप समझ सकते हैं उनका माइंड जो अभी तक उनको बहुत ही ज़्यादा मैनिपुलेट कर रहा था, या इस कनेक्शन से उनको बहुत ही डाउट आ रहे थे या भाग रहे थे, ठीक है, तो वो चीज़ें यहाँ पे रिलीज़ हो रही हैं, वो चीज़ें यहाँ पर अब ख़त्म हो रही हैं, वो चीज़ें अब इस रिलेशनशिप में आपके जो काउंटर पार्ट हैं आपके बीच ये चीज़ें अब बिल्कुल भी आ, नहीं आएंगी जो अभी तक आ रही थी, या वो आपको आप पर डाउट कर रहे थे, अपनी जर्नी पे डाउट कर रहे थे, बट अब ऐसा नहीं है। और एक पॉजिटिव साइन ये भी है कि अब आपके काउंटर पार्ट ज़्यादा सेक्सुअल टॉक ना करके पॉजिटिव टॉक कर रहे हों या बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल टॉक कर रहे हों। ये भी एक पॉजिटिव साइन है कि उनकी अवेकनिंग भी अब चल रही है और वो इस रिलेशनशिप को दिल से और दिमाग से दोनों से ही एक्सेप्ट करने को पूरी पूरी तरीके से तैयार हैं, ठीक है। और जो आपकी फीलिंग्स हैं, जो आपके इमोशंस हैं, आप अपने हार्ट चक्रा में फ़ील कर रही होंगी, एक पेन फील कर रही होंगी या एक खिंचाव महसूस हो रहा होगा या एक जैसे नहीं होता है हल्का सा दर्द सा आपको फील हो रहा है, तो ये आपकी डिवाइन मैस्कुलाइन की मिसिंग एनर्जी है, क्योंकि अब उनका हार्ट चक्रा भी बैलेंस हो रहा है, वो भी अपने हार्ट चक्रा में आपको फील कर पा रहे हैं। उनको भी ये फील हो रहा है कि ये रिलेशनशिप बिल्कुल अलग है, ऐसा उन्होंने आज तक कभी भी किसी के साथ फील नहीं किया, ठीक है। वो लॉन्ग डिस्टेंस में हैं आपसे तब भी, और अगर आपसे मिलने आए हैं या आप मिले हो तब भी उनको ये एक अलग ही एहसास उनको फील हुआ है इस रिलेशनशिप में। तो जो डिवाइन मैस्कुलाइन है बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव हैं, अपनी जर्नी को लेकर एकदम कमिटेड हैं और अब वो चाह कर भी इस जर्नी से भागना नहीं चाहते हैं, अपनी रिलेशनशिप से भागना नहीं चाहते हैं, पूरी तरीके से एक्सेप्ट करना चाहते हैं। और ये बहुत ही डिवाइन फेमिनाइन के साथ हो भी रहा होगा। बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन अगर बात कर रही होंगी तो आपको खुद इस ये फील हो रहा होगा कि यस, ये अब इस जर्नी को आ, मान रहे हैं या एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो बहुत ही खूबसूरत एनर्जी जो है वो इस टाइम डिवाइन मैस्कुलाइन की है और दोनों कपल रीयूनियन के बहुत ही ज़्यादा करीब हैं, या बहुत से मैं ये कहूँगी बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन का रीयूनियन हो भी चुका है। और ये टेन टेन पोर्टल जो आ रहा है इसमें भी डिवाइन फेमिनाइन देखेंगे कि आपके काउंटर पार्ट से आपका रीयूनियन हो गया है या मिनी रीयूनियन, ये दोनों चीज़ें आपको टेन टेन पोर्टल तक मिलेंगी ही मिलेंगी, ठीक है। जो इस जर्नी में काफ़ी आगे बढ़ चुकी हैं या इनको बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है, इनर वर्क कंप्लीट कर चुकी हैं, प्रॉपर तरीके से बैलेंस हैं, कोई भी इशू ट्रिगर नहीं कर रहा है, फैमिली ट्रिगर नहीं कर रही है, फैमिली ट्रिगर करने की कोशिश भी कर रही है कहीं ना कहीं से, या आपके काउंटर पार्ट भी ट्रिगर कर रहे हैं, तो आप पहले की तरीके से पहले की तरह ट्रिगर नहीं हो रही हैं, पहले की तरह परेशान नहीं हो रही हैं, ठीक है। अभी आपको ट्रिगर हुआ और आप तुरंत खुद को बैलेंस कर लिए, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें हो रही हैं, तो वो आप इनर वर्क धीरे धीरे करते करते या रिलेशनशिप में आने के बाद भी उसको हील कर सकते हैं या आपका वो हील हो जाएगा, क्योंकि अब आप इतने ज़्यादा अवेकन्ड हो या आप इतने ज़्यादा अवेयरनेस में हो, आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं कि कहाँ पे कौन सी चीज़ आपको ट्रिगर कर रही है, कहाँ पे खुद को बैलेंस करना है, क्या चीज़ रिलीज़ करनी है और किससे कट ऑफ करना है, किसके साथ रिलेशनशिप में रहना है, ठीक है, किस तरीके से सामने वाले को हैंडल करना है, ये डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम बहुत अच्छे से जान चुकी हैं, समझ चुकी हैं, ठीक है।
तो जो डिवाइन फेमिनाइन इस एनर्जी में है तो आप समझ जाइए कि आपके काउंटर पार्ट आपको मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी पिक हो रही है, बहुत ही ज़्यादा लविंग एनर्जी पिक हो रही है, तो ये आपके काउंटर पार्ट की एनर्जी है और वो आपको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा चेज़ कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, ठीक है। और ये उनको एक नया एहसास हुआ है प्यार का, जैसे नहीं कहते हैं कि अभी अभी उनको आ, बिल्कुल नया ऐसा एहसास, मतलब अभी तक वो एक dark night of the soul से गुजर रहे थे या उनका डेथ एंड रीबर्थ का प्रोसेस चल रहा था, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम को फेस कर रहे थे, तो वहाँ पर जो आपने उनको एक पॉजिटिविटी दी है, जो एक हिंट दिया है अपने रिलेशनशिप को लेकर या कुछ भी उनको पता चला है, तो उससे उनको थोड़ा रिलैक्स मिला है, उनको मेंटल पीस मिला है, एक इनर पीस कहीं ना कहीं उनको फील हुआ है, ठीक है। और अगर वो अभी एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, आपसे बात नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ आपको शांत रहना है, पेशेंस रखना है, किसी तरीके की आपको जल्दबाजी यहाँ पर नहीं करनी है, ठीक है। तो ये आपके काउंटर पार्ट की एनर्जी थी। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।